तो हे गाइज, आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा डिमांड पे लेकर आ गया हूँ एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो, जिसमें मैं जानकारी देने वाला हूँ कि बिजनेस को ग्रो कैसे करें या फिर अपने बिजनेस को स्टार्ट कैसे करें। बहुत ही ज़्यादा कॉल्स आ रहे थे मेरे नंबर पे, बहुत सारे हमारे यूट्यूब व्यूअर्स और बहुत सारे कस्टमर्स के कि सर मुझे आप बताएं कि मुझे नया बिजनेस चालू करना, मैं किस तरीके से चालू कर सकता हूं। तो गाइज़ एक एक करके हर किसी को कॉल पे बताना पॉसिबल नहीं है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा डिमांड पे को बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे थे सर आप इस पे वीडियो बना दें ताकि हमें हेल्प मिल सके। तो आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा डिमांड पे लेकर आ गया हूँ ये वीडियो। इसमें मैं बताने वाला हूँ आप लोगों को लगभग 12 टिप्स, 12 पॉइंट्स बताने वाला हूँ, जिसे आप अगर बेहतर तरीके से अगर आप सुन लेते हो और समझ लेते हो तो आप ज़िंदगी में कभी भी छोटी से बड़ी कोई भी बिजनेस करना चाहो, किसी भी सेक्टर का बिजनेस करना चाहो, आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी वीडियो को मिस मत करना। इस वीडियो को हम दो पार्ट में बनाने वाले हैं। इसमें मैं आपको छः पॉइंट्स बताने वाला हूँ, छः पॉइंट के ऊपर हम बात करने वाले हैं और नेक्स्ट वीडियो जो पार्ट टू आएगा उसमें हम छः अगले छः पॉइंट पर बात करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हे गाइज, मेरा नाम है आतिश, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Sharda brothers company. Guys आप लोगों को अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि जो भी वीडियोस, जो भी लोग मेरे वीडियोस को देखें उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिल सके अपने बिजनेस को स्टार्ट करने में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज मैंने आप लोगों के लिए बारह पॉइंट्स बनाए हैं, जिसमें से इस वीडियो में छः पॉइंट्स के ऊपर बात करूंगा। काफ़ी अच्छे से मैंने नोट्स प्रिपेयर किए हैं, आप लोगों को आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आए, इसलिए मैंने एक एक बारीकी का ख्याल रखा है। तो चलिए पहला पहला पॉइंट जो आता है गाइज वो होता है सर्च बिजनेस आइडियाज़। अगर मान लो आपने के माइंड में बिजनेस सेट नहीं है कि मुझे कौन सा बिजनेस करना है और आप अपना बिजनेस चालू करना चाहते हो, तो सबसे पहली बात आपका जो प्रोसेस होगा वो यही होता है कि आप बिजनेसेस सर्च करोगे कि मैं कौन सा बिजनेस करूं मेरे एरिया में जो बहुत अच्छा चले, जो मेरे एरिया में यूनिक हो और जो मैं अच्छे तरीके से कर सकूं। तो ये सबसे पहला पॉइंट होता है कि आप बिजनेस सर्च करो, देखो आप कि आपके आपके एरिया में कौन सा बिजनेस का ज़्यादा स्कोप है, कौन सा बिजनेस ऐसा है जो यूनिक होगा आपके एरिया के लिए, जिसका डिमांड तो है लेकिन वो आपके एरिया में अवेलेबल ना हो, तो आप ऐसा बिजनेस सर्च करो। अभी आप, मैं बताता हूँ कि यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है गाइस जहाँ पे आप घर बैठे ए टू जेड नॉलेज हासिल कर सकते हो, नॉलेज ले सकते हो। तो आप यूट्यूब का सहारा लो। यूट्यूब पे बहुत सारे क्रिएटर है, बहुत सारे बिजनेसेस के बारे में बताते हैं जो बहुत सारे बिजनेस करके सफल भी हुए हैं। तो आप उन सब में यूट्यूब पे सर्च करो, बहुत सारे बिजनेसेस को देखो, अच्छे से परखो, उसके बाद आप डिसाइड करो कि आपको कौन सा बिजनेस करना है। ये था पहला पॉइंट गाइज। दूसरा पॉइंट है हमारा, कौन सा बिजनेस आपके लिए बेस्ट होगा। तो गाइज आप बिजनेस आइडियाज़ तो देख लोगे, उसके बाद आपको डिसाइड करना है, आपके ऊपर ये डिसाइड करने का रहेगा कि आपको अब करना कौन सा बिजनेस है। आपने बिजनेस तो बहुत सारे देख लिए, लेकिन सारे बिजनेस तो आप कर नहीं सकते। हमारा मन करता है कि हम ये भी बिजनेस करें, ये भी बिजनेस करें, वो भी बिजनेस करें, लेकिन हम सारा बिजनेस नहीं कर सकते। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि अब आपको बिजनेस कौन सा करना है, या आप अच्छे से डिसाइड करो। इसको डिसाइड करने के लिए आगे कुछ पॉइंट है, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि ये डिसाइड कैसे करें। और मैं कुछ कुछ बातें बता देता हूँ कि डिसाइड करने के लिए आपको बहुत सारी बातों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहली बात आपको ये देखना होता है कि वो आपके एरिया में चलने लायक है कि नहीं, आपके एरिया में क्या वो पहले से अवेलेबल है, क्या आपके एरिया में उसके उस बिज़नेस को लेकर डिमांड है, क्या आपके एरिया में वो चल पाएगा, आप उसके मार्केटिंग कर पाओगे या नहीं। ये सारी चीज़ें, बहुत सारी और भी पॉइंट्स है जो आपको देखना रहता है, वो आपको आगे की जो पॉइंट्स बताऊंगा उसमें क्लियर हो जाएगा। तो गाइज इसके बाद हमारा थर्ड पॉइंट होता है उस बिजनेस में इन्वेस्टमेंट क्या है। आपने बिजनेस आइडिया डिसाइड कर लिया, उसमें से आपने एक चूज कर लिया। सेकंड पॉइंट पे हमारा आता है कि आपने उस उस बिजनेस को देख लिया कि आपको बिजनेस आपके लिए बेस्ट कौन सा है, ये भी आपने सेलेक्ट कर लिया। अब थर्ड पॉइंट में आते हैं कि उस बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कितना लगने वाला है। तो गाइज आपको इस बिजनेस के बारे में फिर पूरा डिटेल लेना रहता है, आपको पूरा सर्च करना होता है इस बिजनेस के बारे में कि इस बिजनेस को ए टू जेड स्टार्ट करने में, मतलब कि ज़मीन से लेके ऊपर खड़ा करने में आपको लगभग कितना का इन्वेस्टमेंट आएगा। बिजनेस चालू करने के बाद भी आपका इन्वेस्टमेंट जो है वो किस तरीके से आपको आपको रिकवर करना है, ये सारी चीज़ें भी आगे के प्रोसेस में है। सबसे पहली बात है कि इन्वेस्टमेंट कितना लग रहा है ये आपको देखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि सारी चीज़ें इन्वेस्टमेंट पे टिके होते हैं मेरे फ्रेंड्स। जाहिर सी बात है कि हम कोई भी बिजनेस करते हैं तो इन्वेस्टमेंट के ऊपर ही टिका होता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि हमें बिजनेस भी देखना पड़ता है अपने इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग, अपने शक्ति के अकॉर्डिंग कि मेरे पास कितना शक्ति है, कि कितना मैं ज़्यादा, कितना मैं सक्षम हूँ इन्वेस्ट करने के लिए, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके पास कितने पैसा है कि आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, उसके हिसाब से भी आप बिजनेस चूज कर सकते हो। फोर्थ पॉइंट है गाइज मार्केट रिसर्च। आपने बिजनेस डिसाइड कर लिया, आपने बिजनेस आइडिया देख लिया, आपने उसका इन्वेस्टमेंट देख लिया। अब फ्रेंड्स आता है फोर्थ पॉइंट में कि हम इसके बारे में मार्केट रिसर्च करें कि इसका मार्केट कैसा है हमारे एरिया में और हमारे आसपास के एरिया में। फ्रेंड्स बिजनेस को बिजनेस करने से पहले रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों ने, बड़े-बड़े लोगों ने, बिजनेसमैन का कहना ये है कि आप बिजनेस में जितना इन्वेस्ट करते हो, अगर, अगर उसका ट्वेंटी परसेंट भी अगर आप रिसर्च पे इन्वेस्ट कर देते हो तो आपका बिजनेस बहुत ज़्यादा बेहतर तरीके से ग्रो करेगा और आप अर्श से फर्श तक पहुंच सकते हो। तो गाइस बहुत ही ज़्यादा डिपेंड करता है कि आप मार्केट रिसर्च के आप, आप किस तरीके से करते हो और कितना करते हो। फ्रेंड्स किसी भी प्रोडक्ट के लिए मार्केट रिसर्च करना ज़रूरी है। पता चला कि मैंने, सपोज आप मान के चलो कि कोई भी एक प्रोडक्ट का आपने, मान के चलो कि आपने एलईडी बल्ब का ही बिजनेस शुरू करना, करने का सोचा, ठीक है। आपने मार्केट रिसर्च किया नहीं कि उसमें कितना मार्जिन है, कितना प्रॉफिट है, कुछ भी नहीं किया आपने। डायरेक्टली आपने यूट्यूब पे देखा बिजनेस का, बिजनेस आइडिया आपने सेलेक्ट किया कि नहीं मुझे यही करना है। आपको उसके बारे में नॉलेज नहीं है, आपको उसके बारे में मार्केट का, मार्केट उसका कुछ भी पता नहीं है, आपको उसका मार्जिन प्रॉफिट कुछ भी पता नहीं है, आपने बिजनेस कर लिया। पता चला कि आपके एरिया में ही, आपके घर, आपके मोहल्ले में ही चार लोग और उस बिजनेस को कर रहे हैं। तो गाइज यहाँ पे क्या होगा कि आपको बहुत प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि चार लोग ऑलरेडी उस मार्केट में हैं और वहाँ पे क्या है कि मार्जिन क्या है ये आपने पता नहीं किया। पता चला कि वीडियो में जो मार्जिन बताए थे वो आपके एरिया के लिए नहीं है, आपके एरिया में उससे कम में और लोग भी देने के लिए तैयार हैं। तो ये सारी चीज़ें मार्केट रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है कि आपके मार्केट में अभी उस प्रोडक्ट का रेट क्या चल रहा है जो आपने बिजनेस करने का सोचा है।
आप मार्केट रिसर्च कीजिए, प्रोडक्ट का रेट पता कीजिए कि क्या रेट चल रहे हैं आपके मार्केट में, प्रॉफिट मार्जिन क्या है, प्रोडक्ट की क्वालिटी कैसी है, क्योंकि आपको भी अपना प्रोडक्ट का क्वालिटी मेंटेन करना पड़ेगा। तो जाहिर सी बात है कि मार्केट में जो ऑलरेडी चल रहा है उससे बेहतर प्रोडक्ट, उससे बेहतर क्वालिटी मेंटेन करना पड़ेगा आपको, जिसके वजह से आपको मार्केटिंग रिसर्च में जो मार्केट रिसर्च जो हम करते हैं ये आपका बहुत हेल्प करता है आपके प्रोडक्ट को एनहांस करने में, मीन्स आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी को बढ़ाने में, आपका मार्केटिंग स्ट्रैटेजी बढ़ाने में। तो आपको गाइज मार्केट मार्केटिंग रिसर्च करके और मार्केट स्ट्रैटेजी तभी बनता है जब आप मार्केट रिसर्च करोगे। मार्केट रिसर्च करोगे उसके बाद आप अपना एक मार्केट स्ट्रैटेजी बनाओगे, मार्केटिंग स्ट्रैटेजी बनाओगे, उसके ऊपर आप बिजनेस करोगे तो आपका बिजनेस बूम करके आगे निकलेगा और आपका बिजनेस एक तरीके से बोले तो अर्श से फर्श तक जाएगा। गाइज ये था हमारा चौथा पॉइंट। पांचवा पॉइंट है business equipment and raw materials. अब बारी आती है गाइज कि आपने मार्केट रिसर्च तो कर लिया कि हाँ इतना प्रॉफिट है, इतना मार्जिन है, आ, इस रेट में मिल रहा है, ये क्वालिटी मेंटेन किया जा रहा है। तो गाइज यहाँ पे एक पॉइंट ये आता है कि आपने मार्केट तो रिसर्च कर लिया, आपने बिजनेस के बारे में तो सोच लिया। हमारा पांचवा पॉइंट गाइज यही कि business equipment and research raw materials के बारे में कि आपको बेस्ट रॉ मटेरियल कहाँ से मिलेगा। पता चला आपने यूट्यूब पे बिजनेस आइडिया देखा, कहीं से भी मंगा लिया, पता चला यहाँ आने के बाद कि उसका क्वालिटी बेहतर नहीं है, रेट ज़्यादा ले लिया आपसे कंपनी वाले ने, उससे बेहतर क्वालिटी आपके मार्केट में चल रहा है और काफ़ी अच्छे रेट में मिल रहा है उन लोगों को, तो जाहिर सी बात है कि वो अगले को मार्जिन भी अच्छा दे पाएंगे और ख़ुद को भी मार्जिन अच्छा बचा पाएंगे। तो जाहिर सी बात है गाइस कि सबसे पहली बात, आप एक जगह किसी से भी पूछ के एक जगह पे मत रहो, आप अच्छे तरीके से पहले रिसर्च करो मार्केट में, बहुत सारी कंपनी से बात करो कि बेस्ट क्वालिटी और बेस्ट प्राइस आपको कहाँ मिले। आप सिर्फ प्राइस पे भी मत जाओ कि मुझे यहाँ सस्ता मिल रहा मैं यहाँ से ले लूँगा, मार्जिन ज़्यादा कमाऊंगा, ये भी आप सोचोगे तो ये गलत है। आप ऐसा अगर करोगे तो मुँह के बल गिरोगे। आपको देखना है कि बेस्ट क्वालिटी और बेस्ट प्राइस कहाँ मिल रहा है, आप रिसर्च करें, उसके बाद कोई अच्छी सी कंपनीज को सेलेक्ट करें इन सब में से कि हाँ इसकी क्वालिटी भी बेस्ट है, रेट थोड़ा सा नॉर्मल है, जेन्युइन है, तो आप बिल्कुल वहाँ से माल उठाएं, क्योंकि अगर क्वालिटी बेस्ट होगा तो आपको भी मार्केट में रेट अच्छा मिलेगा, प्राइस अच्छा मिलेगा प्रोडक्ट का आपका, और आपका प्रोडक्ट का क्वालिटी के वजह से आपका मार्केट अच्छा बन जाएगा, तो आप अच्छा मार्जिन भी कमा पाओगे। तो ये पांचवा पॉइंट था business raw material and equipment. तो गाइज इस वीडियो का सबसे लास्ट छठा पॉइंट जो है हमारा, रॉ मटेरियल कहाँ से बेस्ट मिलेगा। रॉ मटेरियल कहाँ से बेस्ट मिलेगा, ये पांचवा पॉइंट जो मैंने अभी बताया था रॉ मटेरियल के, आ, के बारे में। आपने डिसाइड कर लिया, रॉ मटेरियल के बारे में पता कर लिया कि मुझे रॉ मटेरियल कहाँ से बेस्ट प्राइस में मिलेगा और अच्छी क्वालिटी की मिलेगा, तो ये सारी चीज़ें आपने देख लिया। अब आ, बहुत सारी चीज़ें ऐसा होता है कि आप जहाँ से मशीन लेते हो वहीं से रॉ मटेरियल भी लेते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हम आगे भी वहीं से रॉ मटेरियल लें। तो आप क्या कर सकते हैं कि आगे देख सकते हो रॉ मटेरियल के लिए कि और अच्छे अच्छे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स कौन सी है, मैन्युफैक्चरर कौन से हैं जो मुझे बेस्ट प्राइस में बेस्ट रॉ मटेरियल दे सके।
तो आप रॉ मटेरियल के लिए भी एक जगह पे मत टिको, क्योंकि एक जगह पे क्या होता है ना, आप एक जगह पे जाओगे रॉ मटेरियल के बारे में तो वो अपने अपने मटेरियल का को सबको ही अच्छा बोलते हैं। तो आपको अच्छा बोलेंगे कि नहीं सर हमारा बहुत बेस्ट है, ये है वो है, बा, बाजू वाले का ख़राब है, प्राइस आपको ये चिपका के दे देंगे। लेकिन गाइज आपको ये गलती नहीं करना है। आप रॉ मटेरियल के लिए भी अलग-अलग जगह पे पता करें, अलग-अलग तरीके से पता करें। और अभी यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, मैं आपको प्लेटफॉर्म बताता हूँ जहाँ आप सर्च कर सकते हो और ये सब आप यूज़ करते हो, लेकिन आपने इसको काम के लिए बहुत कम यूज़ किया होगा। तो मैं आपको आज बताता हूँ गाइज कि यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है जहाँ पे आप हर चीज़ें, हर किसी चीज़ के बारे में सर्च करके पढ़ सकते हो, नॉलेज गेन कर सकते हो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। जैसे कि आप हमारे वीडियो भी फ्री ऑफ कॉस्ट देखते हो। आपको सिर्फ इसके लिए क्या करना होता है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होता है ताकि आप आगे कंटिन्यू वीडियो देखते रहें और हम आपके लिए और ढेर सारे वीडियोज़ ला-, लाते रहें। तो इसी तरीके से आप वीडियोज़ यूट्यूब पे सर्च करें, आपको बहुत सारी कंपनीज़ की वीडियो मिलेगी, क्योंकि अभी सारे कंपनीज ऑनलाइन आ चुकी है और आपको भी बिजनेस करना है तो ऑनलाइन भी करना है। इसके लिए मैं अलग सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि ऑनलाइन किस तरीके से अपने बिजनेस को लेके जाएं। तो इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे जो वीडियोज़ लेकर आऊँ तो आप मिस ना कर सको। तो गाइज रॉ मटेरियल के लिए आप यूट्यूब पे सर्च करें, गूगल पे सर्च करें, इंडिया मार्ट पे सर्च करें। गाइज इंडिया मार्ट एक बहुत ही बेहतर प्लेटफॉर्म है जहां पे आप किसी भी प्रोडक्ट के रॉ मटेरियल के बारे में सर्च कर सकते हो और वहां से बहुत सारे वेरीफाइड सप्लायर जो इस प्रोडक्ट में डील करते हैं वो सप्लायर्स आपको खुद ब खुद कांटेक्ट करते हैं और आपको बताते हैं। तो आपको डिसाइड करना है कि उसमें से कौन सा बेस्ट प्राइस है, क्वालिटी कौन, अ, कंपनी अच्छी दे रही है, आप वहां से डिसाइड करें, सेलेक्ट करें और मार्केट में लेके आएँ और आप भी दुकानदार को अच्छे मार्जिन पे छोड़ें, आपको भी अच्छा मार्जिन हो। गाइज अभी मैंने जो छः पॉइंट बताया इन सब का ख्याल रखते हुए आप किसी भी बिजनेस को बिना किसी से पूछे, बिना कुछ किए आप ये वीडियो देखकर आगे जो स-, पार्ट टू लाऊंगा, वन और पार्ट टू जो वीडियो लाऊंगा, अभी तो मैंने बारह पॉइंट बनाए हैं जिसमें से छः पॉइंट इस वीडियो में दे रहा हूँ, छः पॉइंट अगली वीडियो में होगा। तो आप इन बारह पॉइंट्स को देख के आप आराम से छोटी से बड़ी बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हो। आपको फ़ोन करके पूछना नहीं पड़ेगा कि सर स्टार्ट करना है, मैं किस तरीके से स्टार्ट कर सकता हूँ। गाइज मैं बता दूं कि हमारे पास दिन भर में सैकड़ों कॉल आते हैं, तो हर किसी को बिजनेस के बारे में बताना पॉसिबल नहीं होता है। अगर आपको मशीन वगैरह लेना हो तो ही हमें कॉल करें, अब अदरवाइज़ बिजनेस वगैरह के बारे में जानना हो तो हमारे चैनल पे वीडियोस मैं आपको इसलिए बनाते बना कर देता हूँ, तो प्लीज़ आप हमारे चैनल पे विजिट करें, इस वीडियो को देखें और हमारा नेक्स्ट पार्ट टू जो आने वाला है उस वीडियो को देखें, ध्यान से देखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें गाइज, ताकि और भी, भी हमारे यूट्यूब फैमिली और भी हमारे कस्टमर जो बिजनेस चालू करना चाहते हैं वो उन भाई तक ये वीडियो पहुंच सके। तो इस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए यहीं पे एंड करते हैं। इंतज़ार करना, सेकंड पार्ट इसके बाद तुरंत बाद आने वाला है। तो आप आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी वीडियोस लेकर आऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्ते।